नमस्कार, Drishti IAS के in news program में आपका स्वागत है। आज हम लोग पेपर थ्री यानी जीएस पेपर थ्री में जो आंतरिक सुरक्षा का एक टॉपिक है उससे संबंधित और पेपर टू जिसमें अंतर्राष्ट्रीय संबंध की चर्चा की गई है, इनसे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे। वह टॉपिक है समुद्री सुरक्षा के कॉन्टेक्स्ट में भारत की क्या स्थिति है और भारत समुद्री सुरक्षा के बिहाफ में पनडुब्बी ताकत किस तरीके से वो तैयार कर रहा है। इस पूरे मामले पर आज की चर्चा हमारी निर्भर करेगी। आज हमने इस टॉपिक को इसलिए पिक किया है क्योंकि हाल ही में इससे जुड़ी कुछ खबरें समाचार पत्रों में नजर आ रही हैं। आइए सबसे पहले देखते हैं कि इस पूरी चर्चा में जो भी डायमेंशंस जुड़ते हैं वे कौन-कौन से डायमेंशंस शामिल हैं। डायमेंशंस की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर यह खबर है क्या। दूसरा हम बात करेंगे कि भारत का पनडुब्बी कार्यक्रम क्या है और इसके कॉन्टेक्स्ट में क्या कुछ ऐतिहासिक या फिर हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट हैं और क्या कुछ सामयिक परिदृश्य इसके कॉन्टेक्स्ट में देखा जा रहा है। यहाँ मैं आपको क्लियर कर दूं कि ऐतिहासिक के संदर्भ में जब हम बात करेंगे तो भारत के इतिहास में जाकर करके हम कुछ भी नहीं टटोलेंगे, बल्कि पनडुब्बी क्षेत्र में भारत ने बीते वर्षों में अपनी आज़ादी के बाद से और बीते वर्षों में किस हिसाब से प्रगति की है उस संदर्भ में हम बात करेंगे। इसके साथ-साथ चीन जो है किस हिसाब से एक खतरे के तौर पर भारत के सामने खड़ा है इसके बारे में भी हम जानेंगे और इसके बाद पूरी चर्चा के आधार पर जो सवाल बन सकता है वह सवाल रहेगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि आखिर हमने ये इस खबर को पिक क्यों किया है। यहाँ पर इंडियन एक्सप्रेस ने एक आर्टिकल निकाला है India submarine strength, है ना। दरअसल हुआ ये है कि सीबीआई ने, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने इंडियन नेवी के दो अधिकारियों के अगेंस्ट में चार्जशीट दाखिल किया है। क्यों चार्जशीट दाखिल किया है? तो उन पर ये आरोप लगाया गया है कि उन्होंने भारत के सबमरीन जो एक प्रोजेक्ट है जो कि उन सबमरीन्स के मॉडर्नाइजेशन से जुड़ा हुआ वह प्रोजेक्ट है, उससे जुड़े हुए कुछ डिटेल्स अवैध तरीके से शेयर किए हैं, है ना। इस कारण से इन दोनों अधिकारियों पर, दो अधिकारी हैं, इन दोनों ही जो नेवी के ऑफिसर्स हैं, इनके अगेंस्ट में चार्जशीट दायर किया गया है सीबीआई के द्वारा। अब चूंकि यह जो एक पूरा मामला है यह इस तरीके से चर्चा में आया है, तो इसी के मद्देनज़र यह एक खबर के तौर पर सामने आ गया और अब इसी के आधार पर हम सबमरीन के कॉन्टेक्स्ट में भारत की जो तैयारी है वह कैसी तैयारी है इसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। आइए देखते हैं इसमें और क्या बातें कही गई हैं।
यदि हम भारत के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो यदि ऐतिहासिक परिदृश्य की चर्चा की जाए तो सबसे पहले जो भारत का पनडुब्बी, भारत की जो पनडुब्बी है वह आईएनएस कलवरी का जिक्र आता है। यह फॉक्सट्रॉट क्लास, क्लास का जो है यह शिप है, आईएनएस कलवरी इसे नाम दिया गया था। और यूएसएसआर यानी कि तत्कालीन सोवियत संघ के ने इसे भारत को दिया था। और 1967 में भारत ने इसे यूएसएसआर से, चूँकि अब सोवियत संघ जो है रूस में तब्दील हो गया है, पहले तो इसे यूएसएसआर के तौर पर जाना जाता था, तो इसने भारत को दिया था कौन सा, तो आईएनएस कलवरी। 1971 में पाकिस्तान के विरुद्ध में इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही थी, ये एक जो है जानने लायक बात है। और इसके साथ साथ 1971 से 74 के बीच चार और पनडुब्बियां भारत ने खरीदी थी, है ना। तो ये कुछ ऐसे तथ्य हैं जिससे ये पता चलता है कि भारत ने कब से पनडुब्बी के क्षेत्र में जो है काम करना शुरू किया और भारत को इसकी जो है ज़रूरत महसूस भी होने लगी थी। यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि भारत जो है यदि उसके नक्शे को यदि आप देखें तो भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा समुद्र से लगा हुआ है। आपको पता होगा, यदि मैं यहाँ पर मैप के थ्रू बताने की कोशिश करूँ तो यदि भारत का ये प्रायद्वीपीय इलाका है और इस नज़रिए से यदि देखा जाए तो ये जो रीजन है ये अरेबियन सी वाला रीजन है, ये जो रीजन है ये इंडियन ओशियन यानी कि हिंद महासागर वाला रीजन है, और ये जो रीजन है ये बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी वाला रीजन है। यानी कि भारत की जो ये लंबी तटीय सीमा है यह बहुत ही महत्वपूर्ण है रणनीतिक परिदृश्य के हिसाब से और साथ ही जो है समुद्री सुरक्षा के हिसाब से, है ना। इसके मद्देनज़र भारत को यह आवश्यक है कि वह जो है अपने जो समुद्री ताकत है वह बरकरार रखे ताकि कभी भी ऐसी स्थिति आन पड़े तो यह इसका वाजिब इस्तेमाल कर सके। इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम जो बात कर रहे हैं, इसके ऐतिहासिक परिदृश्य में जो हम देख रहे हैं, इसमें आईएनएस कलवरी की चर्चा की गई। इसके बाद 1981 में पश्चिमी जर्मनी से दो टाइप 209 पनडुब्बियों को हासिल किया गया, किससे, वेस्ट जर्मनी से। यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये बात चल रही है 1981 की। उस समय पश्चिमी जर्मनी और पूर्वी जर्मनी के तौर पर ही जाना जाता था। बाद में जब जर्मनी को फिर से ये किया गया, जब सोवियत संघ का विघटन हुआ और उसके बाद फिर जर्मनी फिर से एक हुआ, तो वो एक अलग ही मुद्दा है। लेकिन यहाँ पर जो पश्चिमी जर्मनी से पनडुब्बियाँ ली गई उसके कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। और शिशुमार क्लास का गठन किया गया 1986 में, इसे कमीशन दिया गया। शिशुमार क्लास पनडुब्बियों की ही एक श्रेणी के तौर पर जाना जाता है। इसके आगे और क्या बातें हैं इसके बारे में भी हम जानें।
इसके बाद रूस ने 1986 में भारत को पहली किलो क्लास पनडुब्बी आईएनएस सिंधु घोष जो है दिया था। किसने? तो रूस ने, है ना। रूस यानी कि यूएसएसआर की ही बात चली, क्योंकि ये 1986 का दौर है, है ना। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा हिंट कर दूं कि ये जो किलो क्लास का मतलब क्या हुआ, और अभी जो जिन ऑफिसर्स की मैंने बात कही कि इनके अगेंस्ट में सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल किया है, तो किलो क्लास सबमरीन के मॉडर्नाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में ही इन्होंने अवैध तरीके से डाटा शेयर किए हैं, जो डिटेल्स शेयर किए हैं। तो यदि यहाँ पर आप ये जानना चाहें कि आखिर ये किलो क्लास का मतलब क्या हुआ, तो ये यहाँ पर बहुत ही ए, मोटे तौर पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि इसका मतलब ये हुआ कि यदि पनडुब्बी कोई है और उसके फिर से निर्माण में या फिर उसमें कुछ और नई नए उपकरण जोड़े जाते हैं, उस कुछ और नई तकनीकें उसमें शामिल की जाती हैं, उसका फिर से इस तरीके से कुछ निर्माण यदि किया जाता है, पुनर्निर्माण किया जाता है, तो इस तरीके से जो पनडुब्बियाँ होती हैं इन्हें हम किलो क्लास की कैटेगरी में रखते हैं, है ना। तो इसी रूप में भारत को पहली बार रूस ने 1986 में किलो क्लास पनडुब्बी दिया था, जिसका नाम क्या था? आईएनएस सिंधु घोष। इसके बाद स्वदेशी पनडुब्बी निर्माण हेतु 30 वर्षीय एक योजना जो है भारत के द्वारा शुरू की गई थी और इसके तहत दो प्रोजेक्ट पर काम करना तय किया गया था। इसमें कौन-कौन से वो प्रोजेक्ट थे? प्रोजेक्ट 75 और दूसरा था प्रोजेक्ट 75 आई, है ना। तो प्रोजेक्ट 75 और प्रोजेक्ट 75 फर्स्ट के तहत जो है पनडुब्बी निर्माण योजना की शुरुआत भारत के द्वारा की गई थी। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी चिंता वाली बात यह है कि यह जो प्रोजेक्ट है ये अभी भी सही तरीके से शुरू नहीं हो सका है। हालांकि जो प्रोजेक्ट 75 है इसके तहत जो है कई सारे पनडुब्बियों का निर्माण शुरू किया गया है। योजना तो ये थी कि इन दोनों प्रोजेक्ट्स के तहत 6-6 पनडुब्बियों का निर्माण किया जाएगा और बाद में 2011-12 तक जब 6 पनडुब्बियों का निर्माण इसके तहत किया जाएगा तो उसके बाद फिर से 2030 तक जो है संभावना थी कि भारत के पास लगभग 12 ऐसी पनडुब्बियां बन सकेंगी। प्रोजेक्ट 75 आई के तहत भी पनडुब्बियों का निर्माण किया जा सकेगा, लेकिन जो अभी मैंने बताया भी कि अभी इस पर काम शुरू भी नहीं हो सका है। आगे क्या है? आगे यदि देखें, यदि हम सामयिक परिदृश्य की बात करें, यानी कि वर्तमान में हाल फिलहाल के समय में भारत ने इस संदर्भ में क्या कुछ गतिविधियां की हैं, इसके संदर्भ में बात करें तो भारत को उन्नीस सौ सतासी में सोवियत नौसेना से पहला एसएसएन प्राप्त हुआ। इसका नाम था आईएनएस चक्र, है ना। एसएसएन का मतलब हुआ कि ये न्यूक्लियर सबमरीन है, है ना। और मैं यहाँ पर आपको ये भी बता दूं कि भारत के पास न्यूक्लियर सबमरीन के अलावा एक एसएसबीएन भी है, है ना। मैं यहीं पर लिख देता हूँ S S B N, है ना। यहाँ पर जो एस एस बी एन का मतलब हुआ कि एक ऐसा न्यूक्लियर सबमरीन जो कि बैलिस्टिक मिसाइल भी उससे छोड़ा जा सकता है और उसका नाम है I N S Arihant. आपने शायद सुना होगा इसका नाम I N S, I N S Arihant, है ना। इसके अलावा एक और ऐसा ही एस एस बी एन भी है भारत के पास जिस पर जो है काम शुरू हो चुका है और वो एक तरह से तैयार भी है। उसका नाम है I N S Arighaat, है ना। I N S Arihant और I N S Arighaat. ये जो तथ्य हैं, ये तथ्य आपको इसलिए जानना ज़रूरी है कि यदि कभी इस तरीके से सवाल बन जाए कि भारत जो है नाभिकीय पनडुब्बी के कॉन्टेक्स्ट में किस हिसाब से कार्य कर रहा है और भारत के पास समुद्री सुरक्षा के कॉन्टेक्स्ट में क्या कुछ आगे की रणनीतियां हैं, तो आप वहां पर इन उदाहरणों के माध्यम से बता सकते हैं कि भारत जो है न्यूक्लियर सबमरीन ही नहीं बल्कि न्यूक्लियर सबमरीन, ऐसे न्यूक्लियर सबमरीन भी भारत तैयार कर चुका है जो कि बैलिस्टिक मिसाइल्स भी लॉन्च कर सकते हैं और उनका नाम क्या है, I N S Arihant और I N S Arighaat, है ना। और एस एस एन की बात की जाए तो जो यहाँ पर यदि तथ्यात्मक तौर पर यदि देखा जाए तो I N S चक्र जो है भारत को उस समय रूस से मिला था, सोवियत नौसेना से भारत को मिला था। कब? तो उन्नीस सौ सतासी के दौरान। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे सेवामुक्त भी कर दिया गया था। इसके बाद दो हज़ार बारह में दस साल के पट्टे पर एक और रूसी S S N I N S Chakra दो मिला था, है ना। एस एस एन तो आप समझ ही गए, न्यूक्लियर सबमरीन की बात चल रही है यहाँ पे, है ना। न्यूक्लियर सबमरीन्स जो होती है ना, ये एक्चुअली बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकार की पनडुब्बियाँ होती हैं। ये इसलिए महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि इनमें जो है न्यूक्लियर इंजन होते हैं, नाभिकीय इंजन होते हैं और ये लंबे समय तक आराम से समुद्र के अंदर में ये रह सकती हैं और जब भी इन्हें आवश्यकता होती है तो बहुत तेज़ी से जो भी टारगेट है वहाँ तक ये पहुँच सकती हैं, है ना। लेकिन जो डीजल संचालित जो सब सबमरीन्स या फिर पनडुब्बियाँ होती हैं उनको चार्ज होने के लिए अक्सर समुद्र के ऊपरी सतह पर आना पड़ता है। तो उस लिहाज से भी जो न्यूक्लियर सबमरीन्स हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं, है ना। आगे देखें तो पी सेवेंटी फाइव जिसकी चर्चा हमने की, पी सेवेंटी फाइव यानी प्रोजेक्ट सेवेंटी फाइव और पी सेवेंटी फाइव आई परियोजनाओं के बाद स्वदेशी रूप से बनने वाली बारह पनडुब्बियों में से छह एस एस के के बजाय एस एस एन होंगी। यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि एस एस के की यहाँ पर बात चल रही है, यहाँ पर के है और यहाँ पर एन है। एन का मतलब न्यूक्लियर सबमरीन, मैंने पहले ही एक दो बार जिक्र किया ही। के का मतलब कि ये एक तरह से मारक क्षमता इनकी अच्छी होती है, किलर के फॉर किलर के कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर आप समझिए कि ऐसी सबमरीन जो कि किलर बहुत ही महत्व, बहुत ही मजबूत होती है और वो इनकी मारक क्षमता जो है ये बहुत ही अच्छी होती है। लेकिन अभी जो बात चल रही है कि एस एस के के बजाय एस एस एन होगी, ऐसी पनडुब्बियों की चर्चा अभी की जा रही है। आगे देखें, यदि हम यहाँ पर अब आगे बात करें कि चीन जो है किस तरीके से हमारे सामने एक खतरे के तौर पर पेश आता है। जाहिर सी बात है कि जो मैंने अभी एक मैप के थ्रू बताने की कोशिश की है कि भारत की जो तटीय रेखा है, तटीय सीमा है, वह बहुत ही लंबी है और उस लिहाज से ये ज़रूरी है भारत के लिए कि वह अपनी समुद्री सुरक्षा का ख्याल रखे, है ना। तो चीन अपनी नौसेना और विशिष्ट पनडुब्बी क्षमताओं में आगे निकल रहा है भारत से। ये जो है एक चिंता वाली बात है कि भारत जो है अभी अपने पनडुब्बियों के आधुनिकीकरण में जिस तेज़ी से कार्य कर रहा है उससे कहीं अधिक तेज़ी से चीन जो है अग्रसर होकर करके और इसमें भूमिका निभा रहा है। यहाँ तक कि चीन जो है कई सारी पनडुब्बियों को पाकिस्तान को भी उसने सौंपा है, ऐसा जो है कई जानकारों ने कहा भी है और जानकारियाँ भी इस संदर्भ में मिली हैं, है ना। दो कारणों से भारत को अधिक पनडुब्बियों की आवश्यकता है। पहला तो ये है कि समुद्री सुरक्षा जो मैंने जिक्र किया ही, और साथ ही हिंद महासागर का जो क्षेत्र है उस हिसाब से भी भारत को पनडुब्बियों की जो तैनाती है ये अच्छे तरीके से करने की आवश्यकता है। पाकिस्तान को चीन आठ पनडुब्बियां और चार विध्वंसक जो है दे रहा है। इसकी चर्चा मैंने अभी कही ही कि मैंने कहा है कि चीन ने पाकिस्तान को कुछ पनडुब्बियां दी हैं, यहाँ संख्या भी बताई गई है, आठ पनडुब्बियां और चार विध्वंसक जो है पाकिस्तान को सौंपा है। अब आप समझ सकते हैं कि यदि भारत के मानचित्र को देखा जाए तो यदि ये इंडिया है तो इस तरफ पाकिस्तान है और इस तरफ चाइना है, है ना। यदि चीन और पाकिस्तान इस तरीके से साझेदारी करते हैं पनडुब्बियों के सेंस में, पनडुब्बियों के विस्तार में, तो फिर वह भारत के लिए जो है एक चिंतनीय स्थिति सामने आ सकती है। इस लिहाज से भारत के लिए आवश्यक जान पड़ता है कि भारत अपने स्तर पर सही तरीके से सही संख्या में पनडुब्बियों की तैनाती करे, पनडुब्बियों का निर्माण कर सके और उनमें भी आधुनिक पनडुब्बियों का निर्माण कर सके, है ना। तो आगे हम देखते हैं आगे क्या है। इस पूरे चर्चा के आधार पर अब जो सवाल बन सकता है वो सवाल ये है कि समुद्री सुरक्षा के नज़रिए से भारत की पनडुब्बी ताकत की विस्तार से चर्चा करें, है ना। अभी जो मैंने शुरू से लेकर अभी तक बताया ऐतिहासिक परिदृश्य के कॉन्टेक्स्ट में जो जानकारियाँ दी, किस हिसाब से भारत को रूस से, जर्मनी से पनडुब्बियाँ मिली, किस किस कैटेगरी की पनडुब्बियाँ मिली और उनकी क्या कुछ विशेषताएं हैं, इसके बारे में मैंने बताया। भारत ने 2000 से 2030 के बीच में जो 30 साल का एक पनडुब्बी प्रोजेक्ट शुरू किया, उन उस प्रोजेक्ट में कौन-कौन से प्रोजेक्ट शामिल हैं इसके बारे में मैंने बताया। इन सभी की चर्चा आपको इस संदर्भ में करनी होगी और एक मैप के थ्रू आप बताने की कोशिश कीजिए कि भारत की जो तटीय सीमा है वह किस हिसाब से जो है स्ट्रेटजिक हो जाती है। इस लिहाज से भारत को ज़रूरी है कि जो पनडुब्बी ताकत है वह और अच्छे से वो स्ट्रेंथन करे, उसे मजबूत करे, है ना। तो आज की चर्चा में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में किसी और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।